नमस्कार, खाबर जरा हटके में आप सभी का स्वागत है आपकी साथ मैं हो प्रीती सुनी आज तक आपने गाय, भैस, बकरी, उट या दूसरी किसी जानवर के दूद के फायदे के बारे में सुना होगा लेकिन शायद ही आपने सुना हो कि कोई कीट पतंगा भी दूद देता हो इतना ही नहीं, अगर इसका दूद आप पीने लगेंगे तो आपको गाय के दूद से भी ज्यादा पौश्टिक तत्व मिलेंगे जी हाँ, बिल्कुछ सच है दरसल कौक्रोच या तिलचट्डा, आप किसी भी नाम से इसे बुलाएं, इसे कोई फर्ट नहीं पड़ता उसे तो बस इस बात से मतलब है कि आपके घर में पेट भरने वाली चीज़ें है या नहीं कौक्रोच हमारे आसपास के एक शेत्र में आसानी से देखा जा सकता है यही कौक्रोच हमारे सीहत के लिए काफी फायदे मन साबित हो सकता है आप यह जानकर हैरान होंगे कि कौक्रोच की एक ऐसी प्रजाती है जो दूद देती है कौक्रोच हमें यही एक ऐसी प्रजाती है जो अंडे नहीं देती बलकि बच्चे पैदा करती है इसके दूद में बाकी जानवरों के मुकाबले काफी ज्यादा पौश्टिक तत्फ होते हैं विश्व में ऐसे कई देशे जहां लोग कौक्रोच के दूद का सेवन कर रहे हैं और आने वाले दिनों में यह बड़ा बाजार बन कर उभरने वाला है हमने इस पर खोच की है तो हैरान करने वाले रिपोर्ट मिली यह उनका कहना था पैसिफिक बीटल कौक्रोच के बच्चों के हमेशा जवान रहने का रास उनकी मा के दूद में होता है वो जो दूद अपने बच्चों को पिलाती है उसमें गाय के दूद से भी चार गुना ज्यादा पॉस्टिक तत्व होते हैं रिपोर्ट में बता चला है कि इस प्रजाती के कौक्रोच के दूद में पैसिफिक बीटल होता है जिसका प्रयोग प्रोटीन सप्लिमेंट के रूप में भी किया जाता है जैसा कि अब आप जान चुके हैं कि कौक्रोच का दूद गाय के दूद से चार गुना ज्यादा फायदेबंद है लेकिन कौक्रोच के दूद में ऐसा क्या होता है जो इसको इतना शक्तिशाली बना देता है उन्होंने बताया कि कौक्रोच के दूद में प्रोटीन क्रिस्टल नाम की एक धातु मिली होती है जो इसको इतना जादा पावरफुल बनाती है उन्होंने बताया कि इसके धीरे-धीरे सेवन से इंसान को लंबे समय तक लाब मिलता है ये एक तरह का शरीर में प्रोटीन सप्लिमेंट का काम करता है और इसका कोई साइड इफिक भी नहीं होता प्रोटीन क्रिस्टल को एक प्रकार का भोजन आप कह सकते हैं जिसमें प्रोटीन फैट और चीनी मिलाई जाती है इंसानों के लिए ये संजीवनी बूटी की तरह काम करता है तो आब ही सोचे कौकरोज के दूद के बारे में